AIIMS के डॉक्टरों का कमाल, गर्भ के अंदर ही भ्रूण का हार्ट सर्जरी कर शेप बदलकर बचाई जान। नमस्कार, मैं भारती कपासिया, आप देख रहे हैं N27 news. डॉक्टरों ने बताया कि 28 वर्षीय गर्भवती महिला को 3 बार गर्भपात हो गया था और जब उसे अपने गर्भ में पल रहे भ्रूण की दिल की खराब स्थिति के बारे में बताया गया तो वह बेहोश हो गई। हालांकि महिला गर्भावस्था को जारी रखना चाहती थी और डॉक्टरों को भ्रूण के दिल पर इलाज करने की अनुमति देने पर सहमत हो गई थी। अक्सर डॉक्टर मरीज को ऐसी जटिल स्थितियों से जीवित निकाल लेते हैं कि समझ आता है कि आखिर उन्हें भगवान का दर्जा क्यों दिया गया है। ताजा मामला भी कुछ ऐसा ही है। दरअसल राजधानी दिल्ली में AIIMS अस्पताल के डॉक्टरों की एक टीम ने एक महिला के गर्भ में पल रहे भ्रूण के अंगूर के आकार के दिल की जटिल सर्जरी कर उसे मां के गर्भ में ही फिर से आकार दिया है। अस्पताल के डॉक्टरों ने बताया कि 28 वर्षीय गर्भवती महिला को 3 बार गर्भपात हो चुका था और जब उसे अपने गर्भ में पल रहे भ्रूण की दिल की खराब स्थिति के बारे में बताया गया तो वह बेहोश हो गई। हालांकि महिला गर्भावस्था को जारी रखना चाहती थी और डॉक्टरों को भ्रूण के दिल पर इलाज करने की अनुमति देने पर भी सहमत हो गई थी। AIIMS में प्रसूति और स्त्री रोग विभाग के डॉक्टरों के साथ इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट की एक टीम ने हृदय के बाधित वॉल्व में बैलून डायलेशन नाम की इस पूरी प्रक्रिया को अंजाम दिया। एक वरिष्ठ चिकित्सक ने कहा, अल्ट्रासाउंड के मार्गदर्शन बता दें, अल्ट्रासाउंड के मार्गदर्शन में की गई प्रक्रिया के तहत भ्रूण के दिल में एक सुई डाली गई और फिर एक बैलून कैथेटर का उपयोग करके बाधित वाल्व को खोल दिया गया। डॉक्टर ने कहा, पूरी प्रक्रिया बहुत तेजी से की जानी थी, यह बहुत चुनौतीपूर्ण था, हम इसे लगभग 1.5 मिनट में करने में सफल रहे। डॉक्टर ने कहा, इस रिशेपिंग प्रक्रिया के साथ उम्मीद है कि भ्रूण का दिल बेहतर विकसित होगा। भ्रूण और मां दोनों स्थिर है और उनकी कड़ी निगरानी की जा रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने कहा, मैं AIIMS के डॉक्टरों की टीम को 90 सेकंड में एक भ्रूण के अंगूर के आकार के दिल पर सफल दुर्लभ प्रक्रिया करने के लिए बधाई देता हूं। बच्चे और मां की सलामती के लिए भी प्रार्थना करता हूं। बता दें कि पहले भी कई बार डॉक्टरों की कोशिश से इस कदर लोगों की जान बची है। बीते दिनों ऐसा ही एक खबर सामने आई है। यहाँ दिल्ली में एक भयंकर दुर्घटना में एक 1.5 साल का मासूम बच्चा साबुन और पानी से भरी टॉप लैंडिंग वॉशिंग मशीन में गिर गया। इतना ही नहीं बल्कि वह उस पानी में लगभग 15 मिनट तक डूबा रहा।
7 दिन कोमा में वेंटिलेटर पर रहा और फिर 12 दिन वार्ड में रहने के बाद डॉक्टरों की कोशिश से वह चमत्कारिक रूप से ठीक हो गया। बच्चा वसंत कुंज के फोर्टिस अस्पताल में भर्ती था। अस्पताल के डॉक्टरों ने बताया कि अब बच्चा सामान्य व्यवहार कर रहा है और ठीक से चल रहा है। जानकारी के मुताबिक डॉक्टरों ने बताया, जब उसे अस्पताल लाया गया तो लड़का बेहोश और ठंडा था और सांस लेने में तकलीफ हो रही थी। नियोनेटोलॉजी एंड पीडियाट्रिक्स के निर्देशक डॉक्टर राहुल नागपाल ने कहा, बच्चा नीला पड़ गया था और हांफ रहा था। उसका हार्ट रेट कमजोर था और कोई पल्स और बीपी नहीं था। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए N27 news.
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।